हम है रैड नेटवर्क हम करते हैं जन की बात लोग जनसक्ति पार्टी को इस चुनाब में अपने मुद्दे के साथ राजनीत में जाना चाहती है वह चाहती है लोग लोचपा का जो मेरी सु है कि जो मेरा जो एजेंडा है राजनीति के एजेंडा उसको आप जो एंडिये का सवरूप है उसमें आप सामिल करिए ताकि कल अगर हम जनता के बीच जाएं तो हमारा एजेंडा लागू होना चाहिए सीट के सवाल पर तो हमारे राश्टिया धर्चिराग पासबान जी ने कभी कहा है नहीं हमारे राश्टिया धर्च जी का एक statement आज तक पूरे बैलेंस के साथ अपनी बात को रखते हैं या बिहार के नौजवानों को पसंद आता है और नौजवान उनसे कनेक्ट हैं जाती धरम मजहब से उठकर सब चिराग पासबान जी के साथ चलना चाहते हैं तो हमारे लीडर तो बहुत मजबूत हैं और आने वाले समय में और मजबूती के साथ उनके साथ बिहार के नौजवान अपने को कनेक्ट करेंगे और आप दीख रहे हैं रैड निट्वार के बिहार बिधान सभा का चुनाब जैसे जैसे नजदीक आता जा रहा है बिहार का राज नितिक ताबमान बढ़ता जा रहा है दूसरी ओर गठव सेरिंग को ले करके घमासान मचा है एलजेपी के तेवर काफी तीखे हैं जेडियू को ले करके और एलजेपी ने साफ कर दिया है कि वो 147 सीटों पर आने वाले बिधान सभा चुनाब में अपना उमिदवार उतारेगी और अगर सिट का वटवारा सही धंग से होता है तो क कम से कम 36 सीट तो उसे मिलना ही चाहिए हमारे साथ एलजेपी महासाचीव डॉक्टर रंजीत सिंग है आए उन से जानते हैं कि आखिर एलजेपी के तेवर इतने तलक क्यों है डॉक्टर शाहब जिस तरह से आप लोग के जो नेत्रित्व हैं उनके तेवर काफी तलक हैं योगियों से इतना ऐसा क्या हो गया कि इतना अचानक से तेवर तलक हो गए है इसा को मुधिया सवाल को जो disciplinary के साथ मीडिया के माध्यम से बिहार सरकार के मान्य मुखमंत्री नितिस कुमार जी के सामने रखने का काम किया अभी जो आपने सीट के सवाल पर आपने जो चर्चा किया है हम लोग का दो दो बार पारलेमेंटरी बोर्ड का बैठक दिल्ली में हो चुका है 143 सीट का हम लोगों ने बुथ कमीटी बना के अपने राष्टिय अध्यच जी के जिमें उनको सौप चुके हैं वह पूरी मुकम्मल तैयारी के साथ उसमें एक एक बुथ पर दस दस आदमी की कमीटी बने हुए है उस बुथ का समस्या चिन्हित करके हम लोगों रखा है इस बार हम लोग और खास करके लोग जनसक्ती पार्टी ने बुथ प्रतेक बुथ का उस बुथ का क्या समस्या है यह भी उन्होंने चिन्हित करने के लिए कहा था तो ये सब हम लोग तैयारी करके उनको उनके संग्यान में मैंने दिया है हम लोगों ने पूरा बिहार पारलेमेंटरी बोर्ड का दो-दो बैठक उनके साथ हुई थी और कल भी हमारे लोग जनसक्ति पार्टी के सभी MP का बैठक हुआ था और कुछ दिन पहले आप लोग के अ बिर्दाई का मैंने तेज जन्नकारी हम लोग को मिला कि हमारे राष्टी अध्यचंत जी पुर्धान मंत्री देश के मानने परदानी नरेंदर मोदी जी को एक चिठी लिखा है इस चिठी का सवरूप क्या है हम लोग को पता नहीं लेकिन है कि लिखा है भी हर सरकार के काम काझ के सवाल कर तो तेवर तल्ख नहीं है। लेकिन जो समस्य उटको तो बताना पड़ेगा आपके शंग्यान में देना पड़ेगा चुकि हम लोग भी छक कर में भिहर सिस्टम में हिसा में हैं नहीं केढ़ी सरकार में हैं हम बाहर से समर्थन दे रहे हैं तो जो आपने कहा कि तेवर तल्ख है तल्ख वाली कोई बात नहीं हाँ जो मुल्भूस समस्या है वो निश्चित रूप से हम लोगों चिन्हित करने का काम किया है कि सेरिंग को लेकर के ही है कि सेरिंग आप लोग अड़े हुए है कि 36 से कम नहीं और अगर 36 से कम तो 143 सीटों पर जेडियू के खिलाफ हम शुनाव लड़ेंगे तो यह तो संकेत इसी बात के हैं कि देखें कि सीट का कितना सीट पर लड़ना है कितना सीट हम लोग को सहयोगियों से चाहिए यह सब हमारे राष्टिया ध्यच जी के जी में है उनको तया करना है कि कितना सीट पर लोग जनसक्ती पार्टी के साधारन सिपाही हैं कल हमारे लोजपा के राष्ट्रिय उपाज़ सुरजभान सिंग्जी का हम लोग टीवी चैनल में उनका एक स्ट्रेटमेंट देख रहे थे कि देखिए एक सो एक सो जो तेज सीट है उस सीट पर जनता दलियू और बीजेपी के हमारे जो सहयोगी है आज जो इंडिये का जो वो जीते हुआ सीट है अब बच गया 120 तो 120 सीट पर आप लोग जन सकती पार्टी अगर आपके साथ एलाइंस में रहती है तो उनको तो के हिसाब से कम से कम 20 एक सीट तो चाहिए ना उन्होंने बुला है मेरा यह ब्यक्ति का तराई नहीं है तो यह बड़ा लॉजिकली हम लोग को लगा और उसके बाद जो सीट मान के चलिए कि जहां उसमें भी सीट में होता है बी ग्रेट सीग्रेट सीट उसको भी बाद में चुन्हित करके उस पर चर्चा होगी लेकिन हम लोग उसके लिए और जनसकती पार्टी पूरी तरीके से अपने नेता चिराग पासवाण जी के साथ खड़ा है उनका जो भी डिसीजन होगा इस चुनाब में लोग जनसकती पार्टी का हर्ज कार्ज करता पूरी मजबूती के साथ उनके डिसेजिन के साथ ख़डा नजर आएगे, अपको, लिगं पर कर नुक्सान पहुँचा करना चाहती है, tota सी हुशनाब में, इसलिए 143 सीटो पर शुनाब लड़नाना चाहती है, को आपने पार्टनर को पहुंचाना चाहेगा आपसे एक को मैं कर रहा हूं एक ought सबस्क्राइन के लेकिन जब हम एलाइन्स में हैं तो हमारे हिस्सेदारी सुनिश्चित होनी चाहिए पार्टी का एक अएक कार्ज करता, जो जमीन पर काम करता है, उसका भी पार्टी से उमीद होता है, मैं यहाँ पर मजभूति से काम क्या होंग, हमारे हिस्सेदारी होनी चाहिए, बीजेपी और बीजेपी ने तो भाई, सबने कहा के रखा है, आप देखेगा, अमीत प्षाइब लुड़ाई के लिए जएपी के राश्ट्री अध्याच्छ, उनका स्टेटमेंट है, बिहार के बीजएपी के कद्दाबर जो नेतासब हैं, उनका स्टेटमेंट है, नितिसकुमार के अगवाई में चुनाब लेंगे, तो बीजेपी क्यों कमजोड करना चाहेग लोक जन सकती पाटी को अब इस चुनाव में अपने मुद्दे के साथ राजनीत में जाना चाहती है, वह चाहती है लोजपा का जो मेरी इसू है, कि जो मेरा जो एजेंडा है राजनीति के एजेंडा उस हो आप जो एंडिये का सवरूप है उसमें आप सामिल करिये, ताकि कल अगर हम जनता के बीच जाएं, तो हमारा एजेंडा लागूना चाहिए, सीट के सवाल पर तो हमारे राष्टिया दर्चिराग पासबान जी ने कभी कहा है नहीं कि अभी तक किसी से बात ही नहीं हुए है, कल भी जो मीटिंग हुआ उस समझ तक उन्होंने कहा है, कि अभी स सीट के सवाल पर ना तो भारतिय जनता पार्टी के किसी नेता के साथ ना जनता दली के किसी नेता के साथ उनका बैठना हुआ, तो सीट का चर्चा कहा कर रहा है, कि जैसे आपने कहा कि कॉमन मैन का सवाल, कॉमन मैन जो है 15 साल के बाद, 20 साल, नितिश कुमार जी को नहीं द कि भारत के प्रधान मंत्री जी को उन्होंने पत्र के माध्यम से भेजा ट्यूटर पर सब जगह देखे जो हम लोग फिल कर रहे हैं उसको बोल रहे हैं लोक जन्सक्ति पार्टी इस चुनाब में जन्मानस का जो समस्या है उसके साथ जुड़के चुनाब लड़ना चाहते है लोग जन्सक्ति पार्टी आपका पार्टी नित्रित्व जो है पार्टी अध्यक्स चिराग पासवान जी एक बहुत मजबूत नेता के तौर पर उभरेंगे और लोग जन्सक्ति पार्टी की भूम का अभिहार सरकार में बहुत बड़ी होगी देखे मैं आपको इमंदारी से जो मैं भी कई छेत्रों में घुमता हूँ कई जिला में मैं घुमते रहा हूँ नौजवानों के बीच जो लोग प्रियता चिराग पासवान जी का है वह आप अंदाजा नहीं लगा सकते उनका एक एक मिटिंग में उनसे लोग मिलने के लिए हाथ मिलाने के लिए उनके साथ सेलफी लेने के लिए और चुकि वह इसलिए है कि अभी आप 18 से जो पचीस सा जो देखेगा यहां नौजवानों का प्रदेश है और नौजवानों से कनेक्टी भीटी चिराग पासवान जी का सबसे बहतर है आज भी हम लोग के राष्टी अध्यच पर कई लोग ने कई तरह का कॉमेंट किया आपने देखा होगा लेकिन हमारे राष्टी अध्यच जी सब चिराग पासवान जी के साथ चलना चाहते हैं तो हमारे लीडर तो बहुत मजबूत हैं और आने वाले समय में और मजबूती के साथ उनके साथ ब्हार के नौजवान अपने को कनेक्ट करेंगे आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थे लजेपी के महासिचीब डॉक्टर रंजीत सिंग जिनका साप कहना था कि चिराग पासवान जी जो लजेपी के रास्तिय अध्यक्ष हैं किसी भी यूठ लीडर से सबसे ज़्यादा यूवाओं से कनेक्ट करते हैं और यूवा उन्हें फॉलो करते हैं और उनकी बातों में अपनी ताकत दिखाते हैं और यही बज़ा है कि आप आज कल देखते होंगे कि चिराग पासवान ट्यूटर फेस्बुक जैसे सोसल मेडिया पर मुख्यमंत्री के तौर पर रैड निटवर्क पटना